कि हलो दोस्तों उम्मिद करते हैं कि आप सब लोग ठीक होंगे तो दोस्तों आपको मैं फिर से बताऊं जो नए लोग वीडियो देख रहे हैं कि हम जिरो से लेके और आई सी लेविल तक का प्रोग्राइमिंग बगारा यूफाई बॉक्स जेटेक्स बगारा सब कुछ अपन हमें शेर कीजिए लोगों को ताकि जादा से जादा लोग हमसे फाइदा उठा सकें तो दोस्तों आज का हमारा क्लास है नाइन और आज हम बताने वाले हैं क्रिश्टल के बारे में जो लोग काम करते हैं वो जानते हैं क्रिश्टल क्या होता है जो नहीं करते हैं बिल्कुल आता है crystal को थीक है bco का मतलब होता है voltage controller oscillator ठीक है यानि voltage control oscillator यानि generator अब यह कितनी तरह का होता है crystal दो तरह का होता है एक हमारा RTC crystal होता है ठीक है RTC का मतलब होता है, RTC जो crystal हमारा होता है, इसका मतलब होता है real time clock, और RF का मतलब होता है radio frequency, यानि दोनों को अगर देखा जाए, तो दोनों का काम क्या है, frequency generate करने का काम है, दोनों का काम क्या है, frequency generate करने का है, जो RTC crystal है, ये power AC के पास में लगाया जाता है, इसका काम भी clock का है, signal का है timing का है और ये RF जो crystal होता है ये हमारा network section में लगाए जाता है और इसका काम भी क्या होता है frequency का ही होता है ठीक है अभी आगे मैं बताँ हूँ आपको ठीक है दोस्तों तो ये तो इनके काम हो गए अब हम बात करते हैं जो हमारा RTC crystal होता है ये crystal जो है ये कितनी तरह के होते हैं दो तरह के crystal होते हैं एक चीज़ मैंने बता दी RF crystal RTC crystal RTC crystal का काम जो होता है वो होता है CPU को command देने का ये किस तरह से लगा होता है RTC crystal जो होता है ये हमारा 4 lakh का होता है ये भी 4 lakh का होता है और RTC crystal जो होता है यह Power IC से Connect होता है Power IC से इसकी सप्लाइएं आती है और एक यह frequency को generate करता है और यह frequency जो है वो CPU को देता है यह CPU को command देने का काम करता है अगर यह खराब हो जाता है तो आपका phone क्या है? date condition में पहुँच जाता है अब आपका RF crystal जो होता है अगर यह खराब हो जाता है तो आपके phone में कोई भी network नहीं आता है क्योंकि यह frequency जो है वो generate नहीं करता है ठीक है? यहां तक बात हो गए इक दोने crystal की ठीक है? अब हम आगे बात करते हैं क्योंकि इसका काम भी क्या है? एक signal को पैदा करना है तो signal जो है वो दो तरह के होता है एक analog signal होता है और एक digital signal होता है यह repeat कर लिजिए signal कितनी तरह के होते है एक analog signal होता है और एक हमारा digital signal होता है इसको मैं इस तरीके से समझा देता हूँ देखिए जो हमारा analog signal होता है वो इस तरह से चलता है इस तरह से, इस तरह से चलता है, अनलोग सिगनल क्या है, इस तरह से चलता है, यानि कहीं पर उपर जाता है, कहीं नीचे आता है, कहीं नीचे आता है, यानि उपर नीचे उपर नीचे होता रहता है, वो अनलोग सिगनल जो है, वो दिखाई नहीं देता है, जब कि डिजिटल signal जो होता है वोगुछ इस तरह का होता इस तरह का हुआ कि अधिश्यकर फ्रेट करेंन होता है कि इस तरह थे यह आपका जule सिन्वल हो गया यह आपका एनलॉका सिनल हो गया यह दो तरह के signal क्या है होते हैं ठीक है अच्छा अब ये तो signal की बात होगे digital signal, analog signal अब जो है फ़ॉन में हमारी जायतर आपको क्या है ये आपको digital signal ही देखने को मिलेगा ठीक है अब हम थोड़ी सी आगे बात कर देते है signal के बारे में अगर आपको और समझना है आनलोग के बारे में या डिजिटल के बारे में और समझना है तो मुझे नीचे कमेंट कीजिए मैं आपको एक spect flown video signal पर बना दूँगा डिजिटल पर और आनलोग ठीक है तो हम अपनी class पर आते हैं लोट के दोस्तों आज के मारे class crystal के बारे में है तो दोस्तो crystal कहे तरह के होते हैं crystal को bc ob कहायाता है यायनि voltage control oscillator oscillator यानि एक ऐसी चीज जो किसी चीज को पैदा करती है generate करती है बनाती है ठीक है तो यह दो तरह के होते है RTC होता और RF होता है RTC का काम क्या होता है RTC जो है कहां लगा रहता है Power IC के पास में लगा रहता है और RTC जो है Power से Connect होता है यह Supply Power से इसको मिलती है और यह Command देता है किसको CPU को यानि जो यह Generate करता है यह जो Generate करता है Frequency को वो Frequency क्या है? CPU को देता है RF Signal कहां लगा रहता है RF Crystal, sorry RF Crystal रगा रहता है आपका Network Section में और यह जो Frequency Connect करता है ठीक है वो इससे रहती WTR वगएरा जो RF IC लगे रहती है उनसे Connect रहता है ठीक है? यह खराब होने से आपका Phone डेड़ हो जाएगा और यह खराब होने से आपके Phone में Network नहीं आएंगे यह बाते हो गई इनकी किस्मे हो गई इनके काम हो गई ठीक है? अब थोड़ी सी और डेटेल में आपको बता देता हूँ अब देखो डेटेल में इसको इस तरह से समझो आपको RF कतो मामला कतम हो गई RF तो सेट सेट आदो ठीक है? हम बात करते है RTC की यानि Real Time Clock Clock का मतलब भी सिगनल ही होता है अब भी जानते है ठीक है? तो कि मैंने बताया सिगनल क्या दो तरह का होता है Digital Analog ठीक है? Digital Signal जो होता है वो हमें क्या दिखाई देता है जैसे Digital Multimeter आपको समझ सकते हैं और Analog जो होता है यह हमें दिखाई नहीं देता है ठीक है? इसको थोड़ा सा अगर मैं इसको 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 एक वीडियो बनाऊँगा अगर आप मुझे कमेंट करेंगे तो आपको बड़िया तरीकी से मैं समझा दूँगा ठीक है? तो यहां समझ लिए RTC यानि Real Time Clock यानि इसको काम जो होता है टाइमिंग का होता है क्या होता है? टाइमिंग का अगर सही टाइमिंग जो है नहीं रहेगी सही सिगनल जनरेट नहीं होगा तो CPU आपका रन नहीं होगा CPU आपका रन नहीं होगा CPU को रन करने का काम करता है इस तरह है जब फ्रेकेंसी के जरी जब फ्रेकेंसी जन्रेंट नहीं होगी तो fawn ऑण नहीं होगा अब थोड़ी सम्द बात कर लेते हैं । आपकों सब्सक्राइब की यानि समेकिक में इसका कैसा आपको मिलेगा थोड़ा इस तरह का होगा वह है इस तरह का आपको क्या स्मेटिक में मिलेग और एक यहाँ पर किया है बॉक्स टैप का बना रहे Anytime इस तरह से आपको मिलेगा ठीक है अब इसमें जो है आपको बहुत मर्तमा एंस लिकाऊ कब यहां पर वाई ढी लिए लें फिर ना तियक्व कि करके दिखा धेता हूं एक प्वाइंट ऑन्प्स करके दिखा धेता हूं ये जान लीजिए जो आर्य發 hoot है इसके डो पॉइंड किया है राउन होते हैं और दो को स्प्रे मिलता है सप्लाई आती है और जो आपका RTC होता है इसमें एक पॉइंट जो है वो ग्रॉंड होता है और तीन पॉइंटों पर क्या है सप्लाई आती है ठीक है दोस्तों तो हम मैं आपको इसका प्रैक्टिकली चेक करके बताता हूँ तो दोस्तों अगर आप एक और वीडियू चाह रहें तो आप इसका क्रिश्टल पर मेगा हृर्ट पर पर ना प्रह पर जाते हैं अगरवें साहरे मेगा हर्ट क्या होता है कहीं सेदा का कहीं कम का मैं doctor plus ओं- जंदा को कहां पर कौन क्रिश्टल लगा जाता है अगर आप इस व जो है अगर लाइन ओक्यों तो यह हमारा सेमसंग का मोडल है एक प्रॉब कर देते हैं रेड प्रॉब को ब्लाक लगाते हैं तो यहां पर वह ला रहा है यहां पर तो आरेफ जो होगा अरेफ जो होगा इसमें दो डोपयंट के होंगे और मिलेगा ठीक है अगर मल्टिमेटर गयाला तो कि अध mauvais यहां लिखा होगा ठीक है सब्सक्राइब मिलता है और और आर्फ यानिश्क्रिक कृस्तल में आपको के दो इस अध्यार मिलेगा और वह 500 के सम्टिंग होगा थैक है 500 थोड़ा उपर यहां पर इस लगा देते हैं अब देखते हैं तो यहां पर क्रिश्टल था जिसके दो पॉइंट ग्रोंड थे और दो पे क्या जियार मिल रहा था अब हम आर्टी सी क्रिश्टल को भी चेक कर लेते हैं आर्टी सी को कि हमारा सही है कि खराब है क्या हमें जियार मिलेगा 800 400 ग्रोंड और 800 ठीक है यहने दो पॉइंट पर 800 जियार मिल रहा है और एक पर क्या है 400 मिल रहा है और एक तरह से इसमें एक ग्रोंड होता है इसी तरह से हम इस पर बीचे कर लेते हैं ग्राउंड है यहां देखिए तक आठ सो से उपर जियार मिल रहा है और यहां भी आठ सो से उपर जियार मिल रहा है और यहां पर 400 का सम्फ्रेंग जियार मिल रहा है समझ गए और यह ग्राउंड है तो दोस्तों अब रहे खराब है शौट हो गया है तो आपको क्या है उसके बाद में जब आपको बीप मिल रहा है आर एफ क्रिश्टल में अगर आपको तीन पॉइंट हो भी मिल रहा है तो निकाल के चेक करना है ऐसी आर टीसी में भी आपको अगर बीप मिल रहा है आपको लग रहा है शौट है तो फिर आप